नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। साथियों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि किस प्रकार से हम शिक्षकों पर शिकंजा कसता जा रहा है और किस तरह से जो पहले चीज़ें चलती थीं वो अब नहीं हो पाएंगी। क्यों? क्योंकि हर चीज़ ऑनलाइन हो रही है। आए दिन आदेश पे आदेश, आदेश पे आदेश आ रहे हैं, जो आप अवगत होंगे, अच्छी भली भांति जानते होंगे किस प्रकार से कैसे आदेश आ रहे हैं। और कहीं ना कहीं ये आपकी स्वतंत्रता को उस ऑनलाइन सिस्टम में बांधा जा रहा है और वहाँ से आप गवर्न होंगे। आपके सारे रिकॉर्ड एक क्लिक पे सामने आएंगे, चाहे डॉक्यूमेंट्स की बात कर लें, नौकरी की बात कर लें, उपस्थिति की बात कर लें, या फिर प्रशिक्षण की बात कर लें, या फिर टीचिंग की भी, यहाँ तक कि टीचिंग आपने क्या की है इसका भी ब्यौरा ऑनलाइन होने जा रहा है। तो दोस्तों, इन सारी चीज़ों पे आज इसके वीडियो में डिस्कस करेंगे। चैनल पे नए हैं तो निश्चित रूप से सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो एक लाइक अवश्य कीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों चलिए पहले हम शुरुआत करते हैं बात प्रशिक्षण से। प्रशिक्षण की अगर हम बात कर लें तो आप इसके पहले क्या करते थे, आप बीआरसी केंद्रों पे जाते थे, वहाँ सब लोग इकट्ठे होते थे, अलग-अलग दिनों में अलग-अलग तिथियाँ तय होती थीं और उस तिथि में सभी लोग आके अपना प्रशिक्षण लेते थे। उस प्रशिक्षण की जो विशेष बात थी वो विशेष बात ये थी कि किसी की जिम्मेदारी नहीं तय की जाती थी प्रशिक्षण के प्रति। तो जिम्मेदारी तय न होने की वजह से हर व्यक्ति लापरवाह होता था, एक औपचारिकताएं निभाता था कि प्रशिक्षण है और चल के प्रशिक्षण हमको लेना है। यहाँ तक कि आप देखे होंगे कि कई बार ऐसे मनोरंजक वीडियोस भी वायरल हुए हैं जो वहाँ कॉमेडी करते हुए शिक्षक साथी हमारे दिख गए हैं। तो वो चीज़ें अब पूरी तरह से बंद हो जाएंगी। क्यों? क्योंकि आपको जो भी प्रशिक्षण लेना है वो diksha app के माध्यम से ऑनलाइन लेना है। और जो सबसे बड़ी चीज़ कि आप diksha app से जुड़ते हैं, अपने यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन करते हैं, तो आप जो प्रशिक्षण ले रहे हैं उसका पूरा रिकॉर्ड होगा और उस रिकॉर्ड से कोई भी देख सकता है कि आपने कौन सा प्रशिक्षण लिया है, कौन सा नहीं लिया है। इस प्रशिक्षण से दोस्तों गवर्नमेंट को भी काफ़ी लाभ हुआ है। इससे होगा क्या, इससे जो ऑनलाइन आप प्रशिक्षण लेते हैं तो आप स्कूल या घर बैठे हुए प्रशिक्षण ले लेते हैं, छुट्टी के बाद या छुट्टी के पहले या फिर घर पे किसी भी समय या छुट्टी के दिन भी ये प्रशिक्षण हो जाता है। तो ऑनलाइन प्रशिक्षण लेने में सबसे बड़ी बचत, आप प्रशिक्षण ले चुके हैं तो आप अवगत ही होंगे कि आपके नाश्ते पे, आपके भोजन पे, आपके स्टेशनरी पे काफ़ी खर्चे सरकार के हुआ करते थे। इस तरह से ऑनलाइन प्रशिक्षण दे देने से सरकार को भारी भरकम रकम यानी लगभग लगभग 125 करोड़ रुपए की पूरी तरह से बचत भी होगी। इसलिए भी गवर्नमेंट का इस पे फोकस है कि प्रशिक्षण ऑनलाइन ही किया जाए।
दोस्तों, अगर हम बात कर लें कि प्रशिक्षण लेगा कौन, तो उस संदर्भ में अगर बात करें तो शिक्षक हों या शिक्षा मित्र हों या अनुदेशक हों, इन सभी को ऑनलाइन diksha app के माध्यम से प्रशिक्षण लेना है। अगर हम ये बात कर लें प्रशिक्षण के दौरान क्या होंगे, तो इस प्रशिक्षण में आपने क्या सीखा, इसकी ई लर्निंग पासबुक तैयार की जाएगी। जी हाँ दोस्तों, ई लर्निंग पासबुक होगी कि आपने प्रशिक्षण में क्या सीखा है और इसके आधार पे अंक निर्धारित किए गए हैं। उसमें से 20% अंक आपकी जो गोपनीय आख्या दी जाती है, उस गोपनीय आख्या में ये 20% अंक आपके जुड़ेंगे ई लर्निंग पासबुक के आधार पर। इसके अलावा अगर हम प्रशिक्षण की बात कर लें तो लगभग लगभग दोस्तों एक वर्ष में 100 कोर्सेज होने हैं, 100 कोर्स होने हैं प्रशिक्षण के। आप एक वर्ष में इतने प्रशिक्षण पूरे करेंगे। इसके अतिरिक्त दोस्तों, राज्य शैक्षिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद, जो कि आप जानते हैं S C E R T के नाम से, वो एक कैलेंडर जारी करेगी और उस कैलेंडर में उस कैलेंडर में जितनी भी प्रक्रियाएँ हैं उसको एक छोटी डायरी के रूप में लॉन्च करेगी और उस डायरी में प्रशिक्षण का समय, लक्षित शिक्षक तथा मूल्यांकन की जो अवधि है वो उसमें मेंशन होगा। साथ ही एक क्यू आर कोड भी दिया जाएगा हर शिक्षक को और वो क्यू आर कोड को स्कैन करके उसकी क्यू आर कोड को और शिक्षक जो है उसमें कोर्स कर सकेंगे। तो इस क्यू आर कोड में ही सारी चीज़ें छुपी रहेंगी। अब इसमें दोस्तों हम बात कर रहे हैं शिकंजा कसने की, तो शिकंजा किस प्रकार से कसेगा तो आप खुद बताइए कि इसमें यह भी प्रावधान कर दिया गया है कि आपने दीक्षा पे जो ट्रेनिंग ली है उसको मानव संपदा के पोर्टल के साथ मर्ज करने के बाद एक क्लिक पे मानव संपदा पे वो सारे रिकॉर्ड सामने आ जाएंगे जो आपने दीक्षा पोर्टल पे प्रशिक्षण के दौरान लिया है। चाहे वो सर्टिफिकेट की बात करें या प्रशिक्षण का नाम देखें, वो सारी चीज़ें आपको मानव संपदा पोर्टल पे ही दिख जाएंगी। इसीलिए उसको उससे दीक्षा को मानव संपदा से मर्ज किया गया है। अब इसमें एक क्लिक पर आपके सारे रिकॉर्ड देखा जा सकेगा, सब देख पाएंगे कि कितने प्रशिक्षण कार्यक्रमों को आपने पूरा कर लिया है और कितने नहीं किए हैं। और इसी के आधार पर दोस्तों उनमें से जो बेहतर तरीके से शिक्षक ट्रेनिंग लेंगे, जो चीज़ करेंगे वो बेहतर निकल के आएंगे, उनको एक अलग क्राइटेरिया बनाया जाएगा और एक अलग उनको चयन किया जाएगा उनका, और उनको जो बेनिफिट देना होगा वो दिया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आपकी लापरवाही पूरी तरह से कस दी गई है, क्लोज कर दी गई है। नहीं संभव है क्योंकि सारी चीज़ें ऑनलाइन हो चुकी हैं, आपके सारे रिकॉर्ड सामने होंगे। तो इस प्रकार से आप देख पा रहे होंगे कि diksha app हो या मानव संपदा पोर्टल हो, सारी चीज़ें ऑनलाइन हो जाने के बाद पूरी तरह से जो पहले की स्थिति थी वो पूरी तरह से बदल के रख दी गई है।
इस संदर्भ में आप देख चुके होंगे कि पर यानी 27 तारीख को अपर मुख्य सचिव का आदेश भी आ चुका है और उस आदेश में स्पष्ट तौर पे सारी चीज़ों का जिक्र भी कर दिया गया है। दोस्तों, आप अगर उस आदेश को पढ़ना चाहें तो वीडियो पॉज करके और आसानी से स्क्रीनशॉट लेके आप पढ़ सकते हैं। ये आदेश देख सकते हैं, सेवारत शिक्षक प्रशिक्षण को diksha app के माध्यम से ऑनलाइन किए जाने के संबंध में ये आदेश है जो कि 27 तारीख को निर्गत किया गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों पूरा आदेश जो है ऑनलाइन के प्रशिक्षण से और ऑनलाइन पढ़ाई के इर्द गिर्द कहीं न कहीं घूमता है और पूरी तरह से क्लियर हो चुका है कि अब हमको कंसंट्रेट होकर अपना काम करना ही होगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। चैनल पर नए आए हैं तो निश्चित रूप से सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक अवश्य कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।